उत्तर प्रदेश के जनपद हापुड़ में समाजवादी पार्टी के नगर कार्यालय पर एक आपात बैठक का आयोजन कर समाजवादी पार्टी के पूर्व जिलाध्यक्ष को छह वर्ष के लिए पार्टी से निष्कासन का सर्वसम्मति से प्रस्ताव तैयार कर पार्टी के हाईकमान को भेजा गया। वहीं आपको बता दें कि जनपद हापुड़ के समाजवादी पार्टी के जिला कार्यालय पर नगर कमेटी की एक बैठक का आयोजन किया गया, जिस बैठक में नगर अध्यक्ष इकबाल कुरैशी की अध्यक्षता में सर्वसम्मति से पूर्व जिलाध्यक्ष सुबोध नागर को लगातार पार्टी से समय समय पर सूचना देने के बावजूद भी बार बार न आने पर पार्टी से छह वर्ष के लिए निष्कासित किए जाने का प्रस्ताव पारित किया गया है, जिसमें हापुड़ नगर अध्यक्ष इकबाल कुरैशी द्वारा सुबोध नागर को पार्टी से निष्कासित किए जाने के प्रस्ताव की घोषणा करते हुए प्रस्ताव की कॉपी स्वीकार करने हेतु राष्ट्रीय अध्यक्ष को प्रेषित की गई। हमारे संवाददाता से बात करते हुए समाजवादी पार्टी शहर अध्यक्ष इकबाल कुरैशी ने कहा कि पार्टी के समस्त प्रोग्राम के लिए उन्हें लगातार सूचना दी जा रही थी, परंतु वह पार्टी के किसी भी कार्यक्रम में शामिल न होकर मुस्लिम विरोधी टिप्पणी कर रहे हैं तथा सत्ताधारी पार्टी एवं अन्य अन्य राजनीतिक पार्टियों के संपर्क में रहकर पार्टी को क्षति पहुंचाने का कार्य में संलिप्त दिखाई दे रहे हैं। इसी कारण हापुड़ समाजवादी पार्टी की नगर कमेटी ने समाजवादी पार्टी के पूर्व जिलाध्यक्ष सुबोध नागर को जहां छह वर्ष के लिए निष्कासित करने का निर्णय लिया है, तो वहीं पार्टी हाईकमान से भी पार्टी विरोधी गतिविधियों के चलते पूरी तरह छह वर्ष के निष्कासित करने के लिए प्रस्ताव भी भेज दिया गया है।
देखिए, लगातार मुझे ये उनकी वो मिल रही है जो बसपा के कई सारे टिकट ऐसे हैं जिला पंचायत के लिए जो अपने करीबियों, जो उनके साथ के लोग हैं, उनको टिकट मांग रहे हैं। वो जिला अध्यक्ष जी के भी टच में है बसपा के, और निरंतर वो लगातार उन के कह रहे हैं कि हमको इन मेरे अपने लोगों को ये टिकट दे दें, तो इससे पार्टी की छवि खराब होती है। इसी कड़ी में बड़े मजबूरन हमको ये करना पड़ा है, क्योंकि हम पार्टी की रात दिन खिदमत कर रहे हैं। जिलाध्यक्ष जी बूथ कमेटियां बना रहे हैं, नगर कमेटी, विधानसभा अध्यक्ष, हमारे तमाम राष्ट्रीय नेता बूथ कमेटियों में लगे हैं, मजबूत करने में लगे हैं, और निरंतर वो पार्टी की छवि खराब करने में।